Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे शेयर मार्केट के अपडेट्स की, क्या कुछ हुआ आज के दिन में इंडिया में और उसके अलावा अमेरिकन मार्केट में क्या चल रहा है, सिंगापुर Nifty कहाँ पे स्टैंड कर रही है अभी के टाइम पे, Bank Nifty में क्या चल रहा है और उसके साथ साथ एक स्टॉक को यहाँ पे देखेंगे जहाँ पे 20 बिलियन डॉलर की बड़ी खबर निकल के आ रही है। इन सारी बातों पर फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis अगर आपको सीखनी है तो जल्दी ज्वाइन कीजिए membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। यहाँ पे हम सीधे लेके जा रहे हैं आपको यूएस मार्केट की तरफ। सबसे पहले US market Dow Jones, Dow Jones जरा ध्यान से देखिए, Dow Jones 63 पॉइंट अभी के टाइम पे आप आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन Nasdaq down, Dow Jones down है, Nasdaq 63 पॉइंट अप है और Dow Jones देखिए 63 पॉइंट डाउन है। एस एंड पी 500 मैं इसको फ्लैट सिचुएशन कहूंगा क्योंकि मार्केट अभी देखिए फ्लैट है, लेकिन फ्लैट से यहाँ पे सिचुएशन आप देखोगे कि थोड़े टाइम बाद पॉजिटिव भी हो सकती है। जैसे कि Nasdaq को अभी आप देख पा रहे हो कि बहुत तेजी से भाग रहा है, अभी 72 पॉइंट ऊपर जा चुका है। तो ये अभी है, लेकिन हमारे लिए अच्छी बात यह कि हम सुबह के टाइम पे इसको देखते हैं कि तब तक ये पूरा क्लोज हो चुका होता है। क्रूड ऑयल को अगर मैं देखूँ अभी के टाइम पे तो थर्टी नाइन डॉलर देखिए W T I crude, Brent crude forty one dollar के आसपास है। ग्लोबल मार्केट यानी कि यूरोपियन मार्केट्स को जरा एक नजर डालते हैं आज क्या कुछ यहाँ पे हुआ है। यूरोपियन मार्केट्स को अगर फोकस करें तो आप सिचुएशन देखिए, नेदरलैंड ऑलमोस्ट फ्लैट सिचुएशन और रशिया की मार्केट थोड़ा सा डाउन थी डेढ़ परसेंट के आसपास, ग्रेट ब्रिटेन एक परसेंट के आसपास डाउन थी। तो ओवरऑल मार्केट या तो फ्लैट है या डाउन है, कुछ अप है, तो मतलब यह है कि एक इनडिसीजन काइंड ऑफ अभी के टाइम पे पूरी की पूरी ग्लोबल मार्केट में ही देखने को मिल रहा है, ये नहीं कि खाली इंडियन मार्केट में देखने को मिल रहा है। और अब मैं आपको Nifty के, सिंगापुर Nifty के ऊपर लेके जाता हूँ। आज की डेट में अगर मैं देखूं 30 जून को Nifty ने 10,180 का लेवल यहाँ पे सिंगापुर Nifty के फ्यूचर ने यहाँ पे टच किया था। उसके बाद तेजी देखने को मिली और यहाँ पे 10,300 के लेवल तक Nifty आई थी, लेकिन उसके बाद अभी की सिचुएशन जैसे यूएस मार्केट ओपन हुई है, सिंगापुर Nifty में आप पेन देख सकते हो, मतलब ओपन होते ही तीन बड़ी बड़ी लाल कैंडल और उसके बाद कंसोलिडेशन। इसका मतलब तेजी से गिरने के बाद थोड़ा रुका है, फिर से गिरावट कंटिन्यू हो सकती है। चलिए, ये तो अभी सिंगापुर Nifty का स्टेटस है। अच्छी बात ये होती है हमारे लिए कि सुबह के टाइम फ्रेम पे हमें ये पता होता है कि कहाँ पे क्या चीज़ें जो है पोजीशन बना चुकी है, यानी कि सिंगापुर Nifty क्या कर रही है, अमेरिकन मार्केट्स का क्या हाल चाल हुआ, वो सारी चीज़ें क्लोज हो चुकी होती है तब तक सिंगापुर Nifty जो है ट्रेड हो रही होती है, तो एक एक आइडिया लग जाता है वहां पे कि क्या सिचुएशन हो सकती है। फिलहाल ये आपने डिटेल देखी और आज की डेट में अगर मैं इंडियन मार्केट्स को देखूं यहाँ पे तो आप देखिए भाई आज हुआ क्या। आज आईसीआईसीआई बैंक ने अकेले पॉजिटिव साइड का एक बड़ा कारोबार संभाल रखा था, साथ के साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज ने मार्केट को गिराने की कोशिश करी। ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो मार्केट डाउन ही रही, बट जो अगर आप यहाँ पे देखो कि कौन से इंडेक्सेस, मैं मतलब ये कहूँगा कि बिल्कुल फ्लैट काइंड ऑफ सिचुएशन आज की डेट में देखने को मिली, कोई मेजर जो मूव जो है बड़े जो इंडेक्सेस में है वहां पे देखने को नहीं मिला। यानी कि बैंक का इंडेक्स ऑलमोस्ट फ्लैट रहा, Nifty ऑटो थोड़ा सा पॉजिटिव रहा, financial services flat, FMCG almost flat, Nifty IT इसको भी मैं फ्लैट ही कहूंगा, मीडिया थोड़ा सा डाउन दिखा, मेटल ऑलमोस्ट फ्लैट रहा, Nifty फार्मा और पीएसयू बैंक्स में थोड़ा ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। तो ये ओवरऑल प्राइवेट बैंक को आप देखोगे तो flat, realty almost flat situation. तो मार्केट की सिचुएशन कुछ इस तरीके से आज की डेट में थी। अब मैं लेके जाता हूँ आपको Nifty के चार्ट्स के ऊपर, Nifty Bank Nifty के जरा ध्यान से देखिए। Nifty पिछले महीने, अब देखिए जून का मंथ खत्म हो चुका, जरा ध्यान दीजिए, अप्रैल के मंथ में तेजी, मई के मंथ में करेक्शन आई, करेक्शन रिजॉल्व भी हुई और जून के मंथ में बढ़िया तेजी देखने को मिली और वो मई का मंथ ही आपको दिखा रहा था बाइंग प्रेशर, और जून का मंथ अब खत्म हो चुका है। अब बारी है जुलाई सीरीज की, जुलाई मंथ की। अब जुलाई मंथ की से पहले एक चीज जरूर ध्यान दे लें, Nifty के वीकली चार्ट को आप देखिए, Nifty का वीकली चार्ट आपको क्या कह रहा है, तेजी करेक्शन तेजी, और फिलहाल जिस एरिया में Nifty लाई कर रही है यहां से करेक्शन की रिक्वायरमेंट है और लग भी ऐसा रहा है कि यहां से करेक्शन आ सकता है। इस कैंडल को देखिए पिछले वीक की, लेकिन अभी करेक्शन के लिए ये जो लेवल है 10,200 का लेवल, ये ब्रीच होना जरूरी है। अगर ये ब्रीच होता है तो हमारे यहाँ पे वीकली पे बियरिश जॉइंट बनता हुआ दिखेगा, जो कि एक करेक्शन के लिए आपको हो गया कि हाँ पिछले वीक का लो तोड़ दिया है और फिर एक करेक्शन की जो है आपको सिचुएशन दिखेगी। तो अब कितना करेक्शन आ सकता है कहाँ पे, क्योंकि अलग अलग मेजर सपोर्ट एरियाज अगर आप देखते हो तो आपके पास 94, 9500 के लेवल पे एक बढ़िया सपोर्ट अवेलेबल है और इस लेवल तक ही करेक्शन रहे तो ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी। उसके बाद अगर मैं देखूँ यहाँ पे 8800 के लेवल पे हमारे पास एक दूसरा बढ़िया सपोर्ट अवेलेबल है। और यही नहीं, अगर मैं Nifty को यहाँ पे सिचुएशन देखूं तो करंट सिचुएशन देखिए, जैसे सुबह के चार्ट में आपने देखा होगा, सुबह जो 8 बजे का वीडियो होता है, कल शाम का जो वीडियो था, इस बड़ी कैंडल के बाद Nifty की सिचुएशन देखिए, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन, बिल्कुल कंप्लीट इनडिसीजन। अब ये बड़ी कैंडल और ये हॉल्ट पीरियड चल रहा है और अब देखिए जब ये लो टूटेगा फिर आपको पेन की सिचुएशन देखने को मिलेगी। 10,100 या फिर दस, नाइन्टी एट हंड्रेड, नाइन्टी नाइन हंड्रेड की रेंज भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है। ये आप देखा आपने Nifty को, और हम चलते हैं Bank Nifty की तरफ, वहां पे सिचुएशन देखते हैं। Bank Nifty की हालत को अगर आप देखोगे तो Nifty से बहुत ही कमजोर है। पिछला वीक यहाँ पे इंडिसीजन था, Nifty जहाँ पे 50 ईएमए वीकली का रेजिस्टेंस ले रहा था, Bank Nifty 20 ईएमए वीकली का रेजिस्टेंस ले रहा है, काफी नीचे अभी अवेलेबल है, अवेलेबल है। लेकिन सिमिलर सिचुएशन इस वीक की Bank Nifty में भी देखने को मिल रही है और जो लो है वो 20,900 के आसपास का लो है पिछले वीक का। ये टूटेगा तो पेन की सिचुएशन आपको Bank Nifty में भी देखने को मिल सकती है। अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखते हो तो बिल्कुल सिमिलर सिचुएशन, आप देखिए क्या फ्लैट है, up down up down up down. आज देखिए गैप अप लेकिन डाउन, उससे पहले देखिए आप छब्बीस जून को गैप अप लेकिन मार्केट डाउन, गैप डाउन लेकिन मार्केट अप, बिल्कुल फ्लैट सिचुएशन, फ्लैट टेरिटरी में ट्रेड कर रहा है अभी Bank Nifty भी। तो ये चीज थी। अब हम बात करते हैं एक 20 बिलियन डॉलर की। 20 बिलियन डॉलर बहुत ही बड़ी खबर ये आपको देखने को मिल रही होगी कि लग रहा होगा कि भाई 20 बिलियन डॉलर LT एक बड़ा शेयर है, LT और यहाँ पे इसने एक 20 बिलियन डॉलर का ग्लोबल फ्यूजन प्रोजेक्ट को यहाँ पे कंप्लीट किया। अब आपको यार फ्यूजन प्रोजेक्ट, कभी आपने साइंस में पढ़ा होगा फ्यूजन रिएक्शन और फिजन रिएक्शन। जनरली न्यूक्लियर जो रिएक्टर्स होते हैं वहाँ पे फ्यूजन रिएक्शन होती है, और आपने देखा होगा यूरेनियम के जो अलग अलग आइसोटोप्स वहाँ पे होते हैं वो ब्रेक होता है फ्यूजन के थ्रू, और वो इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए उसी से आपकी चेन रिएक्शन होके एनर्जी जनरेट होती है। और यही न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर बनाया है फ्रांस में LT ने। बड़ी खबर मैं कहूँगा LT ने। Built in France were dispatched on Tuesday from company Hazira manufacturing complex in Surat district in Gujarat. आप देख सकते हो ये बड़ी खबर आज की डेट में है और LT के लिए बहुत ही पॉजिटिव खबर है ऐसे टाइम पे, क्योंकि LT जो है मेजरली बहुत बड़े बड़े ग्लोबल प्रोजेक्ट इसके पास रहते हैं और एक मेजर रेवेन्यू इसका जो है वो इंडिया से बाहर से भी आता है, तो वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे भाई 20 बिलियन डॉलर की ये खबर। और एक जब बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा नहीं कि रोड रोड से रिलेटेड, अलग अलग चीजें ये बनाते रहता है, कंस्ट्रक्ट करते रहता है और बहुत बड़े बड़े ऑर्डर्स इसको मिलते रहते हैं। अब ये तो आपने देखा भाई LT का ये बड़ा नाम आया, इसका नाम क्या है? Cryostat assembly weighing six छः सौ पचास ton is to be installed with other cryostat segment for ITER international thermonuclear experimental reactor. चलिए अच्छी बात है भाई, ये जो नया रिएक्टर यहाँ पे बन रहा है फ्रांस के लिए। अब LT की बात करते हैं। LT share तो बड़ा जबरदस्त है, लेकिन यहाँ पे इस कंपनी के ऊपर उधार बहुत ज्यादा है। कंपनी के ऊपर अगर आप फंडामेंटल्स देखोगे तो आपको लगेगा बहुत ही बढ़िया है, लेकिन मार्केट कैपिटलाइजेशन से ज्यादा उधार हो गया है। एक लाख इकतीस हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, लेकिन उधार देखोगे तो एक लाख तैंतालीस हजार करोड़ का। अब 936 का प्राइस है। पिछले कुछ टाइम में बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, 660 के लेवल पे आ गया था, ऐसा लग रहा था अभी और नीचे गिरेगा, लेकिन अभी कुछ टाइम में थोड़ा पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिली। प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ इसका बहुत ही जबरदस्त है, पी रेशियो, पीजी रेशियो बहुत ही बेहतरीन है। एक ही कमी है स्टॉक में, उधार। ये उधार अपने आप में बहुत बड़ी कमी मैं कहूंगा इसको। चालीस हजार करोड़ से रेवेन्यू बढ़ के एक लाख चालीस हजार करोड़ चला गया। प्रॉफिटेबिलिटी देख सकते हो आप काफ़ी तेजी से बढ़ी है, लेकिन इस टाइम पे जो झटका आया है तो हम टेक्निकल एस्पेक्ट से शेयर को देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे LT के शेयर को। अब टेक्निकल एस्पेक्ट से देखिए शेयर में अगर मैं देखूं, यहाँ पे मैंने इसके बारे में कई बार बात भी की है और ये मंथली चार्ट को भी आप देख सकते हो कि मंथली में किस तरीके से सिचुएशन बनी, काफ़ी पेन वाली सिचुएशन थी। और यहाँ पे जब ये लेवल तोड़ रहा था 1270 के आसपास, तो यहाँ पे क्लियर कट आपको दिख रहा था कि भाई ये बेस टूट रहा है और एग्जिट की बारी है। 1300 मैं कहूँगा ये 1330 के आसपास का एग्जिट की बारी है, और जिसने टाइम पे एग्जिट ले लिया, लोअर हाई देखिए किस तरीके से बने हैं, ये मंथली पे आपको विजिबल था। और स्टॉक ने 660 का लो बनाया। और जिस तरीके से जो सिचुएशन थी, देखिए यहाँ पे हम टाइम टू टाइम आपको अपडेट करते जा रहे थे और ये सिचुएशन के बारे में भी आपको अपडेट किया था कि ये लेवल है, लेकिन अगर ये लेवल टूटता है तो सिचुएशन और भी पेनफुल हो सकती है। अब आप कहोगे कैसे कैसे आप कह रहे थे कि और भी, मुझे ये लग रहा था कि अगर ये रेंज यहाँ पे टूटती है तो स्टॉक में हम और गिरावट एक्सपेक्ट करेंगे तो और नीचे ये जा सकता है। अब ये लेवल जो था 650 के आसपास का काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल था, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, सपोर्ट था, यहीं से वापस चला गया। लेकिन अगर ये लेवल टूटता तो फिर पेन की सिचुएशन इसकी थी आपके 400-500 की रेंज, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। मतलब अगर ये लेवल टूटता तो इस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को तोड़ पाना काफी मुश्किल काम था। ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, बट इसी लेवल से ही सम्मानजनक स्थिति में ये ऊपर चला गया। लेकिन अभी की सिचुएशन देखिए, बार बार कभी भी किसी स्टॉक के बारे में हम आपको बताते कहते हैं ट्रेंड रिवर्सल जरूर देखें। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्च के महीने की बड़ी लोअर शेडो वाली कैंडल, अब इस कैंडल को आप ध्यान से देखें, उसके बाद स्टॉक ने 660 के लेवल से हाई बनाया 900 के लेवल का, फिर करेक्शन आया, करेक्शन का रिजोल्यूशन हुआ, फिर तेजी आई और फिर अभी करेक्शन आया और फिर से अभी तेजी देखने को मिल रही है। लेकिन अभी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो 20 EMA वीकली है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और ये कर भी सकता है आने वाले टाइम पे, जिस तरीके से सिचुएशन बन रही है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। लेकिन अगर ये लेवल पार होगा तो अगला रेजिस्टेंस लेवल हमारे पास है 1120 के आसपास का। तो ये छोटी छोटी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है technical analysis से जब हम किसी स्टॉक को समझते हैं। अब इस स्टॉक में गिरावट से पहले ही जिस तरीके से हम बार बार आपको अलर्ट कर रहे थे, इस लेवल को देखिए, देखिए ये रेंज है, आप इसको देखोगे तो आपको लगेगा भैया ये तो हेड एंड शोल्डर बनता हुआ दिख रहा है, यानी कि अगर ये लाइन नेक लाइन टूटी तो बहुत पेन की सिचुएशन आ सकती है। और आप देखिए ये लाइन टूटी और पेन की सिचुएशन वापस पुल बैक हुआ यहां तक और उसके बाद देखिए क्या गिरावट आई है। यही इंपॉर्टेंट चीज है। और अभी देखिए आप देख रहे हो कि हमें तेजी देखने को मिल रही है, लेकिन तेजी जरूर है, करेक्शन इंपॉर्टेंट बात होती है भाई। बड़े टाइम फ्रेम पे जब आप इन्वेस्ट करते हो देखिए करेक्शंस, करेक्शंस काफी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप करेक्शन चीजें समझने लग गए तो आप कहोगे हाँ भाई अब तो अच्छी बात है, करेक्शन समझ में आने लग गए तो आपको सारी चीजें समझ में आने लग जाएगी कि स्टॉक मार्केट में एंट्री कब करना है। अभी आप देख सकते हो कि दो बार हजार के लेवल को प्राइस रिजेक्ट हुआ है, लेकिन अच्छी बात यह है कि इससे पहले भी आपने देखा होगा ये करेक्शन किस तरीके से मल्टी स्टेज करेक्शन, और ये जब रिजॉल्व हुई तो शेयर में तेजी आई। अभी के टाइम पे फिर से करेक्शन है, लेकिन इस ब्रेकआउट के लिए धीरे धीरे अगर ये ऊपर जाए तो ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी। ये ब्रेकआउट हज़ार के लेवल का ब्रेकआउट, तो ब्रेकआउट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जब कंसोलिडेशन के साथ या रेंज कॉन्ट्रैक्शन के साथ वो जाता है। फिलहाल डेली में बुलिश क्रॉस बना है, बट बुलिश क्रॉस के साथ अभी इतनी तेजी देखने को नहीं मिल रही है यहाँ पे स्टॉक में। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.